चलिए आइए, आज हम लोग ALP Technician का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, जो चौदह तारीख अगस्त में जो पूछा गया था, चौदह आठ दो हज़ार अट्ठारह को, शिफ्ट दूसरा का प्रश्न आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो कंप्लीट इसका डिस्कशन होगा, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट इसका सॉल्यूशन हम आज इस वीडियो में आपको कराने वाले हैं और ये भी बताने वाले हैं क्वेश्चन किस तरीके से उस समय पूछा गया था और अब जो है कैसे पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप लोग केवल क्वेश्चन पढ़ते चलिए और जवाब भी देते चलिएगा साथ ही साथ, तभी जाके आपको यहाँ पे बेनिफिट होने वाला है। पहला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस तरीके का है, देख सकते हैं आप लोग। पहला क्वेश्चन है, निम्न जानवरों में से किसकी अपेक्षाकृत अधिक लंबी आंत होती है? तो देखिए, जो शाकाहारी जानवर होंगे ना, उसकी सबसे लंबी आंत होगी। तो खरगोश शाकाहारी जानवर है तो खरगोश की सबसे लंबी आंत होगी। अब दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं यहाँ पे। दूसरा नंबर प्रश्न है कि उत्तर दिशा की ओर मुँह करते हुए ऐश्वर्या घड़ी की सुई की दिशा में 45 डिग्री मुड़ती है और फिर घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में 135 डिग्री मुड़ जाती है और फिर पुनः घड़ी की सुई की दिशा में 180 डिग्री क्या होती है, मुड़ जाती है। जैसे ही इस तरीके का प्रश्न आए तो आप क्या काम करिएगा, तो सबसे पहले देखिए कितना 45 डिग्री है वो क्लॉकवाइज घूम रही है, 45 डिग्री क्लॉकवाइज, उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज है 135 डिग्री तो माइनस कर देंगे 135 डिग्री, और उसके बाद फिर है क्लॉकवाइज 180 डिग्री तो 180 डिग्री कर देंगे। अब जोड़ घटाव कर लीजिए, जो आ जाएगा कितना आ जाएगा, तो 90 डिग्री आ जाएगा। अब देखिए वो जिस दिशा में वहाँ से 90 डिग्री घुमा दीजिए आप क्लॉकवाइज, उत्तर दिशा में है, उत्तर दिशा से 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाइएगा तो वो पूरब दिशा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर देखिए किसमें है, बी में दिया हुआ है। आगे चलते हैं, तीसरा नंबर प्रश्न है, गणित का सवाल दे दिया गया है। अर्जुन और अनुराग जो है छः दिन और आठ सात दिनों में कार्य पूरा कर सकते हैं। यदि वे दोनों मिलकर कार्य करते हैं तो कुल सात सौ अस्सी रुपये अर्जित करते हैं, तो इनकी धनराशि कितने, कितना कितना होगी, अर्जुन की धनराशि पूछा जा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है आपको। यहाँ पे देखिए दोनों को एफिशिएंट, यहाँ पे काम कितना दिन में कर रहा है अर्जुन, अर्जुन और अनुराग, ए एन लिख देते हैं अनुराग, छः और सात दिन में काम कर सकते हैं। एफिशिएंसी सात और छः का हो जाएगा, तो कोई भी जो पैसा बटेगा उसकी क्षमता के अनुपात में बढ़ता है, ठीक है। मजदूरी जो भी बढ़ती है वो क्षमता के अकॉर्डिंग, तो सात छः तेरह और तेरह छः कितना होगा अठहत्तर, यानी कि आपका कितना हो जाएगा छः छः हो जाएगा। अब इसमें पूछ किसका रहा है आपका अर्जुन का पूछ रहा है, तो अर्जुन का सात है, तो सात गुने छः कीजिएगा तो कितना हो जाएगा सात छः बयालीस, यानी चार सौ बीस आपका सही हो जाएगा, तीन के डी नंबर सही है। आगे देखते हैं चौथा नंबर प्रश्न, ये प्रॉब्लम आकृति है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि जल छवि बताना है। तो देखिए जल छवि बनाने के लिए इस तरीके के प्रॉब्लम आकृति को अगर जल छवि दिखाना है तो ये 90 डिग्री सीधे नीचे की तरफ झुक जाएगा। कहाँ पे झुक जाएगा, ये 90 डिग्री सीधे जो है नीचे की तरफ झुकेगा और अपना पोजीशन चेंज कर लेगा। ये जो है ये झुक करके यहाँ पे आ जाएगा और ये जो है यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का फिगर आपको देखने को मिल सकता है। देखिए इस तरीके का फिगर किस में देखने को मिल रहा है, किसमें देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर आपका किसमें देखने को मिल रहा है, सी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब कहिएगा सर यहाँ पे तो बी भी है, देखिए अब यहाँ पे देखिए बी भी है। तो यहाँ पे देखिए अब कुछ यहाँ पे पॉइंट आपको देखना है। ये तीसरा नंबर तो दिख रहा है, तीसरा नंबर में होगा, और तीसरा नंबर ऑप्शन किसमें है, बी में है, तो यहाँ पे बी नहीं होगा, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे कुछ और यहाँ पे जल छवि जो हम यहाँ पे इस तरीके से जल छवि बनाए हैं, ये किस कंडीशन में बनेगा, ये कंडीशन होगा कि जब ये उल्टा रहेगा ना उस कंडीशन में बनेगा। किस कंडीशन में बनेगा, उल्टा रहेगा तब ये सीधा 90 डिग्री नीचे की तरफ बनेगा। तो ये आपकी फिगर कैसी बन जाएगी, ये आपकी फिगर कुछ इस तरीके की बन जाएगी, ठीक है, कुछ इस तरीके की फिगर आपकी बनेगी। ये देखिए किस ऑप्शन में ये फिगर है, तो हमको लग रहा है ये चौथे नंबर में ये फिगर एग्जिस्ट करता है, यानी 90 डिग्री का मतलब सीधे नीचे कर दीजिए, सीधे 90 डिग्री नीचे की तरफ कर दीजिए। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, क्योंकि चौथा जो है ऑप्शन नंबर सी में है, इसलिए सी को टिक मारेंगे, ठीक है दोस्त। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, रोशन की उम्र जो है उषा की उम्र की वर्तमान उम्र के डेढ़ गुने से तीन वर्ष अधिक है, और बारह वर्ष पहले उषा की उम्र रोशन की उम्र की उम्र के आधे से तीन वर्ष ज़्यादा थी, तो रोशन की वर्तमान उम्र ज्ञात करना है। कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, इस तरीके के जब भी सवाल आपको दिए जाए तो सबसे पहले मान लेना है कि उषा की उम्र कितनी है, तो उषा की उम्र यू लिख दें। उषा को हम यहाँ पेन थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, पेन रेड कलर डिसाइड कर लेते हैं, रेड कलर हो गया। अब उषा की उम्र को मान लेते हैं एक्स, ठीक है। उसके बाद कह रहा है रोशन की उम्र, रोशन की उम्र के डेढ़ गुने से तीन वर्ष अधिक है, ठीक है। तो रोशन की उम्र से डेढ़ गुने, तो रोशन को अगर डेढ़ गुना कर दे तो डेढ़ इंटू एक्स लिख सकते हैं। उसे क्या कह रहा है, तीन वर्ष अधिक है, तो मान लेते हैं तीन वर्ष इसको घटा देंगे तो ऑटोमेटिक तीन वर्ष ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। देखिए हम एक्स इसलिए माने हैं क्योंकि हमको रोशन का उम्र वर्तमान उम्र ज्ञात करना है, ठीक है। तो वर्तमान उम्र के लिए ये समीकरण आपके बन गया। अब अकॉर्डिंग टू प्रश्न की बारह वर्ष पहले उषा की उम्र रोशन की उम्र की उम्र से तीन वर्ष ज़्यादा थी, तो बारह वर्ष पहले चलिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस बारह उषा में, और इसमें भी चलिएगा तो क्या हो जाएगा, एक डेढ़ एक्स माइनस थ्री माइनस बारह, बारह हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का सवाल बनेगा तो बारह तीन कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह हो जाएगा, और तीन वर्ष ज़्यादा है तो प्लस तीन वर्ष कर दीजिए इसमें, ठीक है। तो देखिए तीन से तीन कट जाएगा आपका, चूँकि माइनस हटेगा तो ये प्लस माइनस खत्म, और आपका क्या हो जाएगा, डेढ़ इंटू क्या हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आधे आधे से तीन वर्ष ज़्यादा है, आधे से कह रहा है ना, तो आधे से होगा तो एक बटा दो आधा करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सबको कैलकुलेट कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखिए सब यहाँ पे है बारह तीन पंद्रह में से तीन चला जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा बारह तीन पंद्रह, इसको हम ठीक से लिख देते हैं, आपको यहाँ पे घौंच पहुँच दिख रहा होगा, ठीक है। तो अब अब देखिए जो x minus बारह दूसरा जो समीकरण लिखे थे, जो कि बारह वर्ष पहले उषा का ये समीकरण था, बराबर अब हमने लिख सकते हैं एक बटा दो, चूँकि तीन वर्ष आधे से तीन वर्ष क्या है, आधे उम्र से तीन वर्ष ज़्यादा है, तो यहाँ पे आधा हो गया। उसके बाद डेढ़ गुना था इसका, डेढ़ गुना में क्या था घटा हुआ, एक सेकेंड इसको मिटा दें।
एक सेकेंड रुक जाइए। हाँ अब देखिए यहाँ पे आधा था वन पॉइंट फाइव एक्स, इसमें से क्या घटा था, तीन घटा था, उसके बाद माइनस बारह और संपूर्ण को करने पर माइनस प्लस तीन हो जाएगा, तीन वर्ष ज़्यादा है ना, तीन तीन वर्ष ज़्यादा। अब इस समीकरण को हल कर दीजिएगा तो यहाँ से आपका जो x का मान है वो x का मान आ जाएगा तीस वर्ष आ जाएगा। कितना आ जाएगा, x का मान आपका तीस वर्ष आ जाएगा। आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन ये आंसर नहीं है। अब रोशन की वर्तमान उम्र पूछा जा रहा है तो x का मान ही केवल तीस वर्ष है। वर्तमान उम्र क्या निकाले थे, वर्तमान उम्र one point five x into क्या लिखे थे, माइनस थ्री था, ठीक है। अब यहाँ पे x का मान डालिएगा तो तीस डेढ़ कितना हो जाएगा, तीन डेढ़ साढ़े चार, यानी कि चालीस आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीस डेढ़ तीन डेढ़ साढ़े चार यानी पैंतालीस, पैंतालीस में से तीन घटेगा तो कितना आ जाएगा, बयालीस वर्ष उसकी जो है एग्जैक्ट उम्र निकल के आ जाएगी, ठीक है। कितनी उम्र निकल के आ जाएगी, बयालीस वर्ष। अब आगे चलते हैं, या तो रोशन को भी एक्स मान सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। आधुनिक आवर्त सारणी में कौन से दो आवर्त में आठ तत्व मौजूद हैं, तो कौन से दो आवर्त में, दूसरा और तीसरा में आठ तत्व मौजूद हैं। कौन से दो आवर्त में, दूसरा और तीसरा में आठ तत्व मौजूद हैं। किस सुप्रसिद्ध व्यक्ति ने इस अनसुटेबल बॉय को लिखा था, ठीक है, किसने लिखा था, तो वो आ, किसने लिखा था, तो करण जौहर ने लिखा था। किसने लिखा था, अनसुटेबल अन आ, क्या है, अन अनसुटेबल बॉय करण जौहर ने लिखा था, ठीक है, करण जौहर लिखे थे। आगे चलते हैं, दी गई श्रृंखला में आपको उपस्थित संख्या का मान देखिए, यहाँ पे चार से गुना कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब भी इस तरीके का सीरीज आए जो धीरे धीरे बढ़े तो उसमें जोड़ घट घटाव करेंगे, और जो हाई स्पीड में बढ़े उसमें गुना भाग और वर्ग घन ये सब करेंगे, ठीक है। हमको लग रहा है ये हाई स्पीड में बढ़ रहा है, ठीक है, तो इसे हम कह सकते हैं कि जो संख्या उसमें तीन से गुना करके तीन जोड़ दीजिए, ठीक है, तीन तीन नौ तीन बारह, अब बारह में बारह से गुना कीजिएगा एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस में तीन जोड़िएगा तो एक सौ सैंतालीस आ जाएगा, आएगा कि नहीं एक सौ सैंतालीस। अब एक सौ सैंतालीस में एक सौ सैंतालीस से गुना कीजिए और उसमें तीन जोड़ दीजिए, कितना जोड़ दीजिए तीन, तो देखिए सात सत्ते उनचास, उनचास नौ तीन बारह, तो बावन आ रहा है नहीं एग्जैक्ट आ रहा है, तो इसलिए एक सौ सत्तावन। देखिए ऑप्शन के थ्रू भी हम बना सकते हैं। ऑक्सीजन की आपूर्ति प्राप्त होने के लिए यानी पर्याप्त होने के लिए किस आ, कौन सी लौह मतलब होगी, जब ऑक्सीजन की आपूर्ति पर्याप्त होगी तो कौन सी लौह उत्पन्न होगी, किस रंग की लौह उत्पन्न होगी, तो वो आपकी नीली दिखाई देगी। आग के रंग कैसे दिखाई देगी, नीली दिखाई देगी, ठीक है। आगे चलते हैं, पहली सौ प्राकृतिक संख्याओं का प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। देखिए सौ प्राकृतिक संख्याएं हैं, ठीक है, तो सभी सौ प्राकृतिक संख्या को जोड़ने के लिए N into N plus one, तो सौ इंटू एक सौ एक बट्टा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो से कटेगा तो पचास, आपका ये हो जाएगा पचास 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 में टोटल संख्या कितनी है सौ, सौ से भाग दीजिएगा तो पचास दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपके कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा, ठीक है।
कोई दिक्कत है? दिक्कत होगा तो बताते भी चलिएगा आप लोग। आगे प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए, उस समय तो बहुत ईजी प्रश्न पूछा गया था, लेकिन इस समय हार्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा। आगे आपके सामने प्रश्न दिया हुआ है, पाइप ए और सी खाली टैंक को बत्तीस और अड़तालीस घंटे में भर सकते हैं, जबकि बी भरे हुए टैंक को चौबीस घंटे में खाली कर सकता है। तो इनको इकट्ठा खोल दिया जाए तो टैंकर को दो बटा तीन भाग भरने में कितने समय लगेंगे? बहुत ईजी सवाल है, देखो कैसे बनाते हैं हम, फटाफट बन जाएगा। यहाँ पे ए बी सी लिख लोगे या पहले ए सी बी लिख लो, चूँकि जो भर रहा है उसको एक साथ कर दो और खाली कर रहा है उसके ऊपर डॉट लगा दो। ये बत्तीस घंटा है, ये अड़तालीस घंटा है, ये चौबीस घंटा है, सबका एलसीएम ले लो। एलसीएम लोगे तो कितना आ जाएगा? एलसीएम अब निकालना पड़ेगा, एलसीएम नहीं निकालोगे तो काम नहीं चलेगा। एलसीएम लोगे तो छियानवे आ जाएगा, एलसीएम बत्तीस तेईस छियानवे, अड़तालीस दूना छियानवे, चौबीस चौका छियानवे, तो यहाँ पे तीन, यहाँ पे दो, यहाँ पे कितना हो जाएगा? चौबीस चौका छियानवे, चार। ये इफिशियंसी हो गया। अब देखिए तीन से भरेगा, दो से भरेगा, चार से खाली करेगा, टोटल कितना भर रहा है? पाँच, खाली कितना हो रहा है? एक खाली हो रहा है। टोटल काम कितना हो गया? एक हो गया। टोटल काम कितना हो गया? यहाँ पे यूनिट कितना है? टोटल काम कितना यूनिट? छियानवे यूनिट। और काम कितना हो रहा है? एक यूनिट तीन घंटा में काम हो रहा है। कितने घंटा में? तीनों मिलकर काम कर रहा है तो एक यूनिट काम कर रहा है। तो टोटल कितना समय लगेगा आपका? टोटल आपका समय लगेगा यहाँ पे कितना? ये तो छियानवे घंटा हो ही गया। अब कह रहा है कि छियानवे घंटा जब समय लग रहा है तो देखिए एक घंटा का काम एक मतलब यूनिट आ गया। अब छियानवे घंटा टोटल समय लग रहा है तो इसको कितना दो बटा तीन भाग भरने में, कितना भाग भरने में? दो बटा तीन भाग भरने में तीन से काट देंगे तो कितना जाएगा? बत्तीस। अब बत्तीस गुना दो कर दीजिएगा तो चौंसठ आ जाएगा। तो कितना समय लगेगा? चौंसठ। इतना भाग भरने में आपको चौंसठ घंटे का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर बी को टिक मारेंगे और आगे बढ़ते चलेंगे। आगे देखिए दोस्त, बारह नंबर प्रश्न आपके सामने है, दर्पण छवि को चुनना है। देखिए कभी भी इस तरीके का प्रश्न आए तो सीधा 90 डिग्री उलट उलाट दीजिए। तो देखिए जैसे ही इस तरीके का प्रश्न आए तो ये नीचे वाला फिगर तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन ये 90 डिग्री उलाट करके ये इस तरीके का हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ है? ए में नहीं है, बी में नहीं है, आपका सी में दिया हुआ है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे एक और चीज़ होगा, ये जो हम बताएं हैं उलाट करके कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए ये 45 डिग्री है उलट, ये जो है ना इधर से इधर पैंतालीस नाइन्टी डिग्री तो हो रहा है, लेकिन देखिए जब भी ये दर्पण ऐसा दर्पण है इसमें जब उल्टेगा ना तो ये वाला जो फिगर है आपका ये ऐसे उल्टेगा तो ये वाला जो फिगर है ये उलाट करके ऐसे चला जाएगा। जो पहले वाले तीसरा चौथा नंबर प्रश्न देखे थे जो इस तरीके का फिगर था उलाट करके ऐसे आ गया था कि नहीं आ गया था? आ गया था। तो उस वैसे ही यहाँ पर के उलाट करके क्या चला जाएगा? उलाट करके ये जो फिगर चला जाएगा ये इस तरीके का चला जाएगा। किस तरीके का चला जाएगा? ये इस तरीके का चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कहाँ चला गया, एक सेकेंड रुक जाइए, क्वेश्चन पीछे चला गया। हाँ तो यहाँ हो गया। अब ये देखिए ये फिगर इसमें है, ए में भी है और में भी होगा, और ए में भी है आपका, बी, बी में नहीं है, ए में है, केवल किसमें है, ए में है। और यहाँ देखिए बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सवाल है, इसलिए अच्छे से इसको समझ समझिएगा। ए में है आपका, है बिल्कुल है ए में। उसके बाद तो हमको नहीं लग रहा किसी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सही क्या हो जाएगा, ए ही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये 90 डिग्री ऊपर की तरफ से आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे तीर का निशान दिया गया है, इसीलिए ये आपका अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। ये इस तरीके से बनाया गया है, क्लियर है। आगे चले, अगला प्रश्न देखिए, संवेग की इकाई क्या होती है। संवेग को आप, संवेग का पहले पी, संवेग पी बराबर क्या होता है, एम भी होता है। एम को हम क्या लिखते हैं, मास, मास को हम लोग केजी से डिनोट करते हैं, भी को मीटर पर सेकेंड लिखते हैं, तो मीटर पर सेकेंड लिख दीजिए। देखिए किसमें दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, टिक मारेंगे, आगे बढ़ेंगे। अगला देखिए, खाली स्थान में चित्र को सही चित्र को भरना है। देखिए बंदर क्या खाता है, केला, तो चूहा क्या खाता है, चूहा गाजर खाएगा, बिल्ली खाएगा, क्या खाएगा बताइए। बंदर केला जब खाता है तो चूहा क्या खाएगा, चूहा के बारे में पूछा जा रहा है, तो ठीक है क्या खाएगा वो, तो वो खाएगा आपका ये क्या दिख रहा है, इसका नाम क्या है आप लोग बताइए, कौन सा बंदर केला खाएगा, तो उसी तरह चूहे क्या खाता है, चूहे रोटी खाता है। क्या खाता है, रोटी दिख में, रोटी सॉरी ये रोटी नहीं है, ये रोटी है, रोटी क्या है, ये है, ठीक है। चूहा क्या खाएगा, रोटी खाएगा, यानी रोटी चौथा नंबर ऑप्शन किसमें है, ए में दिया हुआ है, ए को टिक मारिएगा, आगे बढ़िएगा। देखिए ए बी सी तीनों मिलकर जो है दस दिनों में काम समाप्त कर लेता है। ए बी इसे बारह दिन में समाप्त कर सकता है, बी सी इसे बीस दिनों में समाप्त कर सकता है, तो बी अकेले पूरे काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा। इजी सवाल है। ए बी सी तीनों मिलकर के कितने दिन में, दस दिन में। ए बी मिलकर के कितने दिनों में, बारह दिन में। बी सी मिलकर के कितने दिनों में, बीस दिन में, ठीक है। तो टोटल एफिशिएंसी निकाल लो सबका, क्या आ जाएगा, टोटल का एफिशिएंसी साठ ले लोगे तो इसका छः, इसका पाँच, इसका कितना तीन आ जाएगा। अब क्या कह रहा है कि बी इसे कितने दिन में, बी का निकालना है तो बी का सबसे पहले नहीं निकलेगा, तो सबसे पहले आप ए का निकाल लीजिए। ए का निकलेगा कैसे, तो यहाँ देखिए यहाँ पे बी सी है तो B C A B C में से घटा लोगे तो इसका एफिशिएंसी तीन, तो ए का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, ए का एफिशिएंसी भी तीन। जब ए का एफिशिएंसी पता चल गया तीन, तो किसी में डाल दो, ए बी वाला में डाल दो, बी का निकालना है तो इसका क्या हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा, दो एफिशिएंसी हो जाएगा। और कह रहा है कि पूरा काम करने में कितना समय लगेगा, तो जब दो की एफिशिएंसी से टोटल साठ काम को करेगा तो कितना समय लगेगा, तीस काम लगेगा, तीस समय लगेगा कि नहीं, तीस दिन। तो तीस दिन आपका राइट आंसर हो जाएगा, तीस दिन, ठीक है। आगे चलते हैं, पंद्रह नंबर का तीस दिन सही है कि नहीं सही है, आप लोग बताइए, सही है। अगला प्रश्न देखिए, सोलह नंबर प्रश्न आपके सामने है। तपन और रीसा जो है ना एक केक आपस में बांटकर तपन के पास एक बटा चार और तीसा के पास दो बटा तीन, तो शेष रवि के पास कितना केस, केक गया। तो इस तरीके का सवाल रेशियो से आप बना सकते हैं, सॉरी रेशियो से बना सकते हैं, ये गलत लिख दिए हैं। चार हो जाएगा एक बटा चार अनुपात दो बटा तीन अनुपात, यहाँ पे कुछ नहीं तो डॉट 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 रहने दीजिए, खाली रहने दीजिए, और एलसीएम ले लीजिए, टोटल का बारह आ जाएगा, बारह आएगा, अब बारह आएगा तो पूरा करते चलिए, चार तिहाई बारह, तीन चौका बारह और चार दूनी आठ, तो देखिए आठ तीन ग्यारह हो गया, ग्यारह हो गया कि नहीं हो गया। उसके बाद बच कितना गया, एक बच गया, एक बच गया ना।
कितना बच गया? एक बच गया। अब देखिए टोटल रवि के पास हिस्सा कितना बच गया? एक बच गया। और टोटल कितना था? बारह। तो एक बटा बारह इसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो एक बटा बारह हिस्सा किसके पास बच गया? रवि के पास बच गया। आगे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, यदि युवा जो है युवा पुत्र दो घंटों के लिए शीघ्रता से काम करता है और एक दिन सोलह वस्तुएँ तैयार कर लेता है, उसके वृद्ध पिता धीरे धीरे आठ घंटे काम करते हैं और चौबीस वस्तुएँ तैयार करते हैं, इनमें से कौन सही है? देखिए ये दो घंटा काम किया तो सोलह वस्तु, यानी एक घंटा में आठ वस्तु, ठीक है। इसके पिता जो है आठ घंटे काम किए और चौबीस वस्तु तैयार किए किए तो एक घंटे में कितने वस्तु? तीन वस्तु तैयार किए। तो देखिए एक घंटे में तीन वस्तु, एक घंटे में आठ वस्तु। देखिए तो पित पुत्र की ऊर्जा क्या हो जाएगी? आपकी पुत्र की ऊर्जा अधिक हो जाएगी, पुत्र की शक्ति भी क्या हो जाएगी? अधिक हो जाएगी। तो यहाँ पे शक्ति की बात हो रहा है, एनर्जी की बात नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे पुत्र की क्या हो जाएगी? शक्ति अधिक हो जाएगी। जितनी शक्ति अधिक है तभी तो ये एक घंटा में आठ बनाता है, जबकि ये एक घंटा में तीन ही बना पाते हैं उसके पिता। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? टी तीन हो जाएगा, ठीक है, सी हो जाएगा। इस तरीके का मानसिक प्रश्न आपसे पूछा जाता है, इसीलिए आप लोग पहले से प्रिपेयर रहिए, ठीक है। और इधर उधर अब भटकना छोड़ दीजिए, अब इधर उधर का फॉर्म डालना भी छोड़ दीजिए, ठीक है। हाइड्रा प्रजनन कैसे करता है? हाइड्रा जो है ना मुकुलन विधि द्वारा, कौन सी विधि द्वारा प्रजनन करेगा? मुकुलन विधि द्वारा हाइड्रा प्रजनन करता है, ठीक है। आगे देखिए 2018 से विश्वविद्यालय अनुदान आयोग जो है यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? यूजीसी के उस समय के अध्यक्ष कौन थे बताइए? डीपी सिंह थे। कौन थे? डीपी सिंह थे। कौन थे? डीपी सिंह। यूजीसी के अध्यक्ष डीपी सिंह थे, याद रखिएगा। कौन थे? डीपी सिंह थे। आगे चलते हैं, बीस नंबर प्रश्न है, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी है? देखिए कार्बन डाइऑक्साइड में पूछ रहा है तो कार्बन कितना होता है? कार्बन का टोटल का परमाणु भार निकाल लीजिए। कार्बन का सात दूनी चौदह, कार्बन छः होता है, छः दूनी बारह, और ऑक्सीजन कितना होता है? ऑक्सीजन का कितना होता है आप लोग ऐसे बताइएगा तब बनेगा, ठीक है। कार्बन का बारह होता है और ऑक्सीजन का सोलह दूनी बत्तीस, तो आपका बत्तीस और बारह जोड़िएगा तो टोटल कितना आ जाएगा? टोटल चौवालीस आ जाएगा। अब देखिए कार्बन की प्रतिशत मात्रा निकालने के लिए पूछ रहा है तो कार्बन का बारह बटे चौवालीस गुने सौ कर लीजिए। जब इस तरीके से करिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा? लगभग सत्ताईस दशमलव तीन आसपास आ जाएगा, ठीक है। पूरी तरीके से कटेगा नहीं, आपका आ जाएगा, ठीक है। पूरा परमाणु भार बट्टे जो पूछ रहा है, मतलब जिसका पूछ रहा है उसका बट्टे पूरा का लिख लीजिए और गुने सौ कर दीजिए। आगे देखिए, अकबर ने अपनी रानी से कहा बीरबल मेरे राज्य का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति है। अनुमान लगाइए वो क्यों कहा होगा? तो अकबर जो है बीरबल जितना बुद्धिमान नहीं है, जरूरी तो नहीं। हाँ ये तो कह रहा है इसके कथन के अकॉर्डिंग तो क्या हो सकता है कि सही बात बोल रहा है, बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है? सही बात बोल रहा है। अकबर जो है बीरबल जितना बुद्धिमान नहीं है, तब तो बोल रहा है कि मेरे राज्य का, मेरे राज्य में तो अकबर भी आते हैं, तो अकबर बीरबल को अलग राजा बनाना चाहते हैं, बिल्कुल बात नहीं है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर केवल ए सही है। अब देखिए ए किस में है, तो ए केवल चौथा नंबर में कह रहा है कि हम अनुमान लगा सकते हैं आपका। आगे चलते हैं, बाईस नंबर प्रश्न दे रहा है आपको, निम्न में से कौन सा वेन आरेख निम्नलिखित वर्गों को सही ढंग से आपका प्रतिनिधित्व करता है? आदमी पिता डॉक्टर। देखिए आदमी पिता डॉक्टर, आदमी जो है पिता भी हो सकता है डॉक्टर भी हो सकता है, कौन सा डिनोट करेगा? तो देखिए कुछ यहाँ पे पिता जो है, सभी पिता क्या होंगे, आदमी होंगे कि नहीं होंगे? सभी पिता कौन सा हो जाएंगे, आदमी हो जाएंगे। आदमी में से कुछ पिता और डॉक्टर क्या हो जाएंगे, कुछ आदमी पिता डॉक्टर, आ, कुछ पिता जो है आदमी जो है डॉक्टर हो जाएंगे। देखिए इस तरीके का फिगर किस में आपको देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। टिक मारेंगे और आगे बढ़ते चलेंगे। फिगर भी बहुत ऐसे पूछे जाते हैं। मैथ का सवाल आपसे पूछ रहा है कि राही ने किसी बैंक से छः सौ रुपये की धनराशि जमा कराया किसी बैंक में और उसे आठ परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज मिलता है। यदि राही ने पाँच वर्षों तक बैंक में राशि को रखा होता तो ब्याज के रूप में उसे कितना मिलता? साधारण ब्याज कह रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ कर दीजिए, काट दीजिए, आठ पंचे चालीस, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस रुपये मिलेगा। कितना मिलेगा? दो सौ चालीस। ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। आगे देखें अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है देखिए आपके सामने, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग सूखा बर्फ कहते हैं। कौन सा कहते हैं? सूखा बर्फ। इनमें से किस वर्ग, किस संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या है, यानी कि वर्गमूल नहीं निकल सकता है, वो आपसे पूछ रहा है। ठीक है, बताइए किसका वर्गमूल नहीं निकल सकता है? तो ये तिरसठ का वर्गमूल हो जाएगा, किसका? तिरसठ का हो जाएगा। ये पचहत्तर का वर्गमूल हो जाएगा, ठीक है, आठ सत्ते छप्पन, पचास पच्चीस, ठीक है। और ये कितना का हो जाएगा? ये अस्सी दशमलव नौ नौ का हो जाएगा। इसका वर्गमूल निकलेगा तो पॉइंट में आएगा। और ये बयालीस का हो जाएगा। तो देखिए सबका एग्जैक्ट वर्गमूल निकल गया, लेकिन इसका नहीं निकला है, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, किसने दिल्ली शहर की स्थापना सबसे पहले की थी और इनका नाम इंद्रप्रस्थ इंद्रप्रस्थ रखा था? किसने रखा था? तो वो पांडवों ने रखा था। ठीक है, दिल्ली शहर की स्थापना किसने की थी? पांडवों ने की थी। ठीक है, आगे चलते हैं। राघव द्वारा बारह परीक्षाओं में औसत चौबीस है और जुबेद ने जुबेद ने अब तक तेईस औसत अंक प्राप्त किए हैं। राघव बारह परीक्षा दिया और चौबीस अंक चौबीस अंक जो है औसत उसका आया। जुबेद ने अब तक तेईस अंक जो है प्राप्त किए, लेकिन उसने केवल नौ ही परीक्षा दी है। यदि प्रत्येक परीक्षा में तीस से अधिक अंक दिए गए हों दिए गए हैं तो जुबेद को शेष तीन परीक्षाओं में से किसी आ, आ, किसी एक में कम से कम कितने अंक जरूर प्राप्त होंगे ताकि वह राघव के प्रदर्शन का मुकाबला करने का मौका पा सके। कोई दिक्कत नहीं है, टोटल निकाल लीजिए, बारह गुने चौबीस करिएगा तो एक सौ चवालीस दूना कितना होता है दो सौ अट्ठासी। टोटल अंक कितना मिला इसे दो सौ अट्ठासी मिला। उस वहीं तेईस गुना नौ कीजिएगा तो तेईस गुना नौ, नौ तेईस सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, दो बीस, दो सौ सात, यानी कि जुबेद का कितना आ गया, ये आ गया जुबेद, ये हो गया राघव। राघव टोटल बारह एग्जाम दे करके ये दो सौ अट्ठासी अंक प्राप्त किया और ये नौ एग्जाम दे करके दो सौ सात अंक प्राप्त किया। दोनों के बीच का अंतर कितना है बताइए।
दोनों के बीच का अंतर हमको लग रहा है इक्यासी है, इक्यासी है कि नहीं है। अब देखिए दोनों के बीच का अंतर इक्यासी है, तो जुबेद कम से कम आपको देखिए कितना जुबेद द्वारा कम से कम जो अंक होगा कितना होगा, इक्कीस अंक होगा। यहाँ पे इक्यासी है और तीस तीस अंक दिए जा रहे हैं। यदि प्रत्येक परीक्षा में तीस तीस अंक दिए जाएँ, क्लियर है, तीस तीस अंक दिए जाए तो तीन परीक्षा, कितने परीक्षा इसके हैं, नौ इसका हो गया है ना परीक्षा टोटल टोटल, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से समझने वाली बात ये है आपको कि एक परीक्षा में टोटल कितना अंक लाना होगा ये पूछा जा रहा है, और टोटल परीक्षा में कितने कितने अंक दिए जा रहे हैं, दिए गए हैं, तीस तीस अंक दिए गए हैं। टोटल परीक्षा में कितने अंक हैं, तीस तीस अंक दिए गए हैं, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, आपको केवल ये चीज़ समझना है, ये कितना कम अंक प्राप्त किया है, इक्यासी अंक प्राप्त किया है। जुबेद ने राघव से इक्यासी अंक प्राप्त किए हैं, ये ध्यान रखिएगा, इक्यासी अंक कम प्राप्त किए हैं जुबेद ने, किससे, राघव से। और एग्जाम भी आपका कितना दिया है, एग्जाम नौ एग्जाम दे करके, यानी कि तीन एग्जाम इससे कम दिया है तो इक्यासी अंक प्राप्त हुआ है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इसमें हम क्या करने वाले हैं, इसको मिटाते हैं फिर हम आगे बताते हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पे यहाँ पे क्या कह रहा है कि इक्यासी अंक टोटल लाया है, ठीक है। अभी इसे कितना परीक्षा देना है, नौ परीक्षा दे चुका है और बारह परीक्षा ये दे चुका है, तो टोटल के बीच की परीक्षा कितनी है, तीन अंक है। और टोटल के बीच देखिए डिफरेंस कितना है, इक्यासी है। अब हम जानते हैं कि तीस अंक प्राप्त करना है, हर मतलब सब्जेक्ट में तीस अंक मिनिमम लाना है, तो इसमें से कितना घटा देंगे, अगर आप इसमें से साठ घटा देंगे, तीन परीक्षा देना है ना, तो फिलहाल हम दो देते हैं। अगर मान के चलिए नब्बे घटाएंगे, नब्बे यहाँ पर देखिए तीस तिहाई तो नब्बे होता है, अगर इसमें से हम साठ घटा देते हैं तो टोटल इक्कीस अंक हो गया। अब टोटल इक्कीस अंक उसके पास कमी है, अगर टोटल इक्कीस अंक आ जाए उसको तो ये क्या हो जाएगा, उसके दोनों के प्रदर्शन क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएंगे, दोनों मौका जो हो जाएगा समान हो जाएगा। तो कितना अंक कह रहा है, तो इक्कीस अंक जो है यहाँ पे उसको मिल जाए तो टोटल उसका क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। चूँकि उसे मिला कितना है, इक्यासी अंक ही अभी मिला है, यानी इक्यासी अंक का डिफरेंस चल रहा है उसके बीच, ठीक है। आगे चले अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने, यदि एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच के शतक लगाने वाले पहले भारतीय कौन है। अब बताइए, अपने पहले एक दिवसीय में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कौन है, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो वो के एल राहुल है। कौन हो जाएंगे, के एल राहुल हो जाएंगे, जो कि उपरोक्त खिलाड़ी ने 2000 वर्ष 16 में यह उपलब्धि हासिल की थी। के एल राहुल कौन थे, के एल राहुल ने 2016 में किए थे। अब बताइए, एक्स ऊपर से बारहवीं है, अगर कक्षा में टोटल छात्रों की संख्या 16 दिया हुआ है तो एक्स का नीचे से रैंक कितना होगा, तो 17 में से 12 घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 5। आगे चलते हैं, देखिए टोटल में एक जोड़ करके जितना दिया हुआ घटा दीजिएगा आ जाएगा। यहाँ पे मैथ का सवाल दिया हुआ है, किसी मिश्रण में रेत और बाजरी के अनुपात सात अनुपात आठ है, जबकि बाजरी और सीमेंट का अनुपात छः अनुपात सात है। मिश्रण में रेत और सीमेंट का अनुपात क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आपका रेत बाजरा का दिया हुआ है, रेत का सात और बाजरा का आठ दिया हुआ है। वहीं पे रेत को रेत से, बाजरा को बी से कर देते हैं। वहीं पे बाजरी और सीमेंट का, बाजरे और सीमेंट यहाँ पे दिया हुआ है छः अनुपात सात। अब क्या है, समीकरण को संतुलित कर दीजिए। पूछा किसका, रेत और सीमेंट का, रेत और सीमेंट का पूछा है, तो इसको हम तीन से और इसको चार से गुना करें तो हो जाएगा, तो सात त्री इक्कीस और सात चौका अट्ठाईस, क्या हो जाएगा, इक्कीस और अट्ठाईस हो जाएगा। यहाँ सात से कटने वाला भी आपको दिख रहा है, सात थ्री इक्कीस और सात चौका अट्ठाईस, तीन अनुपात चार। आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। आगे चलते अगला प्रश्न देखिए कि आर्थिक सर्वेक्षण 2017 के अनुसार भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में सेवा क्षेत्र का प्रतिशत योगदान निम्नलिखित में से सीमा के अंतर्गत था, मतलब किस सीमा के अंतर्गत था बताइए। तो ये आपका था पचास परसेंट से अधिक था, जो जीडीपी थी पचास परसेंट से अधिक 2017 से 18 के अकॉर्डिंग थी। आगे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है कि गांव में रहने वाले कई लोग बेहतर भविष्य के लिए शहरों में बस रहे हैं। सही बात है, बेहतर भविष्य के लिए सरकारी अफसरों का गांव में अनिवार्य नियुक्ति होना चाहिए। जरूरी तो नहीं है कि सरकारी ऑफिस, ऑफिसों का गांव में नियुक्ति होना चाहिए। सरकार, शहरी और गांव के मध्य परिवहन सेवाओं में वृद्धि करनी चाहिए। परिवहन से क्या होगा, बेहतर सेवा भविष्य के लिए आपको शिक्षा उक्षा लाइए, ये सब करने से क्या होगा, ना तो एक पहला सही ना तो दूसरा सही है। अगले देखिए कि पून पी यू यानी ये आपका जो है ना कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है, जो इसका संबंध होगा वही आगे का संबंध होगा। तो देखिए इसमें क्या कर रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वॉवेल कॉन्स्टेंट को भी देखना पड़ेगा, वॉवेल कॉन्सोनेंट को भी देखना पड़ेगा। ई में एक जोड़कर एफ बना दिया, एन में कितना जोड़ा है, एन होता है आपका चौदह और ओ क्यू कितना होता है सत्रह, तो तीन जोड़ करके सत्रह बना दीजिए। यू कितना होता है इक्कीस, इक्कीस में तीन जोड़ करके चौबीस बना दिया, तीन तीन जोड़ रहा है और वॉवेल में क्या जोड़ रहा है, एक जोड़ रहा है, तो वही इसमें आई वॉवेल है, आई में एक जोड़ दीजिए, आई वॉवेल है तो आई में एक जोड़िएगा तो क्या आ जाएगा, आई जे के ए ई आई ओ यू है ना, तो उसमें एक जोड़ दीजिए, ठीक है। आपका क्या दिया हुआ है, सी टी दिया हुआ है ना, तो यहाँ पे एक जोड़िएगा तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे अगर आप एक जोड़िएगा आई में, यहाँ पे आई में एक नहीं जोड़ रहा है, यहाँ पे कुछ और ही कर रहा है, लास्ट वाले में केवल एक जोड़ रहा है। देखिए कुछ उटपटांग ये सब पूछ देता है, ठीक है ना। यहाँ पे वॉवेल तो यू भी है ना, तो यू में तीन जोड़ रहा है तो आपका ये तो गलत है ना, ठीक है। यहाँ पे लास्ट वाले में केवल एक जोड़ रहा है, तो सी में तीन जोड़िए, आई में तीन जोड़िए, टी में तीन जोड़िए और वाई में एक जोड़ दीजिए। तो वाई में एक जोड़िएगा तो जेड सब में है, ठीक बात। और सी में तीन जोड़िएगा तो तीन तीन छः, तो छः किस में होता है, एफ में होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या मारेंगे आप लोग, और सॉरी तीन में कितना जोड़िएगा, तीन जोड़िएगा तो छः में एफ दो दो को आ गया ना, ए भी आ गया डी भी आ गया, तो यहाँ पे एक और निकाल लीजिए, तीसरा नंबर निकाल लीजिए। टी में तीन जोड़िएगा तो तीस तेईस, तेईस क्या होता है डी नंबर, तो डी को टिक मारिए, आगे बढ़िए। देखिए बहुत ही इस तरीके का प्रश्न फंसाता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। और ये पाइथागोरस त्रिक कौन सा नहीं है बताइए, पाइथागोरस त्रिक कौन नहीं है बताना है। आठ पंद्रह और सत्रह का कोई ट्रिपलेट बनता नहीं है, सात नौ ग्यारह का ट्रिपलेट बनता है, ठीक है। आगे चलते हैं, पाइथागोरस प्रमेय का त्रिक है, सॉरी उल्टा ही बोल दिया है ना, आठ पंद्रह और सत्रह का ये त्रिक बनता है, नौ सात सात नौ ग्यारह का त्रिक कोई नहीं बनता, इसलिए त्रिक को हम यहाँ पे चुनना है। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि दो का दो को वर्ग तीसरे के वर्ग के बराबर होता है, ठीक है।
आगे चलते हैं, सूत्र विभाजन के चरण के दौरान जिनमें जिसके जो है दौरान सेल के गुणसूत्र के मध्य रेखा पर स्थित होंगे। देखिए इस तरीके का सवाल, देखिए टोटल सवाल यहाँ पे है। हाँ बताइए, सूत्र विभाजन के चरण के दौरान जिसके दौरान विभाजित सेलों के गुणसूत्र के मध्य रेखा स्थित होते हैं वो बताना है आपको, ठीक है। तो देखिए वो क्या हो जाएगा, मेटाफेज। सूत्री विभाजन का नाम जो होता है मेटाफेज है, जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र के मध्य पर स्थित होते हैं। कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम 1855 ईस्वी में बिरचाऊ ने देखा था। किसने देखा था? बिरचाऊ ने देखा था। कब? 1855 ईस्वी में। अब बताइए एक हाइट एंड डिस्टेंस का सवाल आपके सामने है। किसी ऊंचे टावर से 30 मीटर दूर एक इमारत के आधार का अवनमन कोण 30 डिग्री है और टावर की ऊंचाई कितनी होगी? आपसे ये प्रश्न पूछ दिया ना, कोई दिक्कत नहीं है। पहले एक क्या बना लीजिए, आप इमारत बना लीजिए, ठीक है, और उसके बाद क्या बना लीजिए, टावर बना लीजिए, इमारत और एक टावर बना लीजिए, टावर इतना बड़ा बना लीजिए, ठीक है। और यहाँ से यहाँ देखिए 30 डिग्री पे ताक रहा है, ठीक है। क्या कर रहा है, सॉरी आधार का ना पूछ कह रहा है, तो आधार यहाँ है, आधार से देखिए 30 डिग्री बना रहा है, ठीक है। क्लियर है दोस्त, 30 डिग्री बना रहा है, जिसमें आपका 30 मीटर ऊंचा एक इमारत है। इमारत जो है 30 मीटर, सॉरी क्या है, किसी ऊंचे टावर से 30 मीटर दूर है, 30 मीटर दूर यानी 30 यहाँ पे हो जाएगा 30 मीटर। अब देखिए आपका बेस का मान दे दिया, आपका इसका मान निकालना है तो नहीं निकालिएगा, टेन तीस डिग्री का मान निकालिए, one by root three is equal to क्या हो जाएगा, पी एच मान लीजिए, एच बटा आपका तीस हो जाएगा, तो आपका क्या आ जाएगा, दस रूट थ्री नहीं आ जाएगा। कितना ईजी सवाल है। अब बताइए कौन से राज्य में भारत को मसालों के बगीचे के नाम से जाना जाता है? तो महाराष्ट्र को मसालों के बगीचे के नाम से, किसको? महाराष्ट्र को नहीं, केरल को, केरल को मसालों के बगीचे के नाम से जाना जाता है। कंप्यूटर में हमेशा क्या होता है? कंप्यूटर में माउस होता है, कीबोर्ड होता है, सीपीयू होता है या ग्राफिक्स होता है? तो कंप्यूटर में हमेशा क्या होना चाहिए? सीपीयू होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, सीपीयू होना चाहिए कंप्यूटर में, सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होना चाहिए। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? देखिए रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन सा परिवर्तित कर देगा? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला उपकरण केवल विद्युत सेल है। विद्युत बैटरी जो हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देगा। आगे देखते हैं, किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर से टावर के उन्नयन कोण 30 डिग्री था, टावर 45 मीटर ऊंचा था, तो प्लेटफॉर्म तथा टावर के बीच क्षैतिज दूरी जो है 40 रूट थ्री मीटर है, तो प्लेटफॉर्म की ऊंचाई कितनी है? देखिए कुछ इस तरीके का आपका फिगर बनेगा आपसे, ठीक है। और <coughs> उसके बाद यहाँ पे देखिए प्लेटफॉर्म का जो ऊंचा हो जाएगा, टावर प्लेटफॉर्म तथा टावर प्लेटफॉर्म ये बना लिए हैं और इसके ऊपर टावर डाल दिए हैं और ये डाल दिए आपका, ये क्या डाल दिया आपका, ये डाल दिए आपके उसके बीच की जो कड़ी है जो जोड़ के रखता है वो डाल दिए, ठीक है। ये 30 डिग्री का कोण बना रहा है, ठीक है। कितना डिग्री का? 30 डिग्री का कोण बना रहा है। कितना डिग्री का बना रहा है? 30 डिग्री का। आपसे ये जो है एक्स दे चुका, ये टोटल दिया हुआ है 45 मीटर, ये कितना दे दिया है? पैंतालीस मीटर। और यहाँ से यहाँ चालीस रूट थ्री मीटर दे चुका है। अब ये बताना है आपको, इसका मान पूछ रहा है। यहाँ पे हम नहीं निकाल लीजिएगा आप मान, यहाँ तीस डिग्री है तो टेन तीस का मान कितना होता है? टेन तीस का मान वन बाई रूट थ्री बराबर क्या हो जाएगा? एक्स बटा चालीस रूट थ्री, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स का मान क्या आ जाएगा? एक्स का मान चालीस आ जाएगा। देखिए जवानी ही इसको आप हल कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, इकतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। ग्राफ दिया गया है, ग्राफ को ध्यान से देख लीजिए और आगे चलते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दिए गए ग्राफ के आंकड़ों के आधार पर मानव शरीर में दूसरे सबसे अधिक प्रतिशत और दूसरे सबसे कम प्रतिशत वाले धातु का अनुपात बताइए। तो देखिए सबसे कम कम कौन है यहाँ पे देखिए, एक तो नौ सब आठ सबसे कम हो गया, एक सबसे ज़्यादा हो गया चालीस। आठ चालीस का अनुपात क्या होता है बताइए आप लोग, आप लोग बता सकते हैं कि नहीं बता सकते हैं बताइए। पहले हो जाएगा कितना, पहले का प्रतिशत पच्चीस, क्या पहले का कितना है, सबसे धातु का पूछ रहा है ना, चालीस कैल्शियम धातु नहीं है इसलिए धातु का इसमें पूछ रहा है। पहले मानव शरीर में दूसरे सबसे अधिक प्रतिशत और दूसरे सबसे कम प्रतिशत वाले धातु, तो लोहा पाया जाता है मानव शरीर में, तो 25 परसेंट आपका धातु लोहा हो जाएगा और पोटेशियम धातु है, ठीक है, सोडियम, सोडियम भी धातु है तो सोडियम भी यहाँ पे ले सकते हैं, क्या है पोटेशियम यहाँ पे नौ परसेंट है, तो मानव शरीर में सोडियम नहीं पाया जाता है, ठीक है, सोडियम आपका नहीं पाया जाएगा, पोटेशियम पाया जाएगा। तो 25 और 9 का अनुपात कितना हो जाएगा, 25 और 9 का अनुपात 9 अनुपात क्या हो जाएगा, या सॉरी 25 अनुपात आपका 9 हो जाएगा, चूँकि सबसे बड़ा वाला ऊपर रखा गया है इसलिए 25 अनुपात 9 हो जाएगा। धातु पूछ रहा है मानव शरीर में धातु, ये नहीं सबसे बड़ा सबसे छोटा का बना लीजिएगा। अब देखिए एक केमिस्ट्री सॉरी रीजनिंग का प्रश्न आपके सामने है कि D W T G W Z G Z W और क्यू पी एम का क्या रिलेशन है। देखिए डी से कितना ज़्यादा है जी, तो चार और सात होता है, तो चार तीन सात और तेईस तीन छब्बीस, तीन तीन हमको लग रहा है सब ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसमें भी तीन तीन क्यू होता है सत्रह तीन बीस, तो टी हो जाएगा, टी वाला ऑप्शन दो गो है। उसके बाद पी होता है ओ पी सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस देखिए एस टी, उन्नीस में एक ही आ रहा है आपका, ये ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, ठीक है। तो हमको तो लगता है बी सही है, तो बी सही ही होगा। अब बताइए किस भारतीय अभिनेता ने अभिनेता को 2017 में Filmfare life time achievement award मिला था? ये आपका दो बार शायद क्वेश्चन हमको लगता है पूछ चुका है, तो शत्रुघ्न सिन्हा को मिला था, पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है प्रीवियस ईयर में, ठीक है। आगे देखते हैं, लुप्त का चयन करना है, ए डी जी का यहाँ पे रिलेशन है प्लस बराबर और दो से, देखिए ए यहाँ पे है और यहाँ पे प्लस कितना संख्या छोड़ करके एक दो तीन चार, यानी तीन संख्या छोड़कर चौथे स्थान पे है। डी देखिए डी से और बराबर का डी कहाँ है, यहाँ पे है, एक दो तीन, ये भी तीन तीन, यानी तीन तीन छोड़ के हमको लगता है कि जी का देख लीजिए एक बार, जी का देखिएगा तो जी का दो, तो एक दो तीन, बीच में तीन तीन छोड़ा है, तो वही सी का देख लीजिए, सी का कहाँ है, यहाँ है, तो एक दो तीन, यहाँ डी हो जाएगा। डी वाला ऑप्शन देखिए दो वो है, एगो यहाँ है एगो यहाँ है, तो बीच वाला देख लीजिए, ई का देख लीजिए, ई का वाट होना चाहिए, तो वाट किस में है, ऑप्शन नंबर ए है चौवालीस का, यहाँ ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। देखिए आगे चले, आगे देखते हैं पैंतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। देखिए इस तरीके का प्रश्न अपने दिमाग पे आप लोग जोरदार जोर डालकर बनाइएगा। सभी शार्क मछलियां हैं, कोई भी मछली सांप नहीं है, सही बात है। निष्कर्ष में देखिए सभी शार्क मछलियाँ है, कुछ इस तरीके से बना लीजिएगा डार्क डायग्राम। सभी शार्क जो है मछलियाँ हैं, क्या है, मछली है यानी फिश है, ठीक है। अब देखिए कोई भी मछली सांप नहीं है, कोई भी जो मछली है वो सांप नहीं है, ठीक है, स्नेक नहीं है, ये शार्क है, ये स्नेक है, ठीक है, एस एन लिख देते हैं, ठीक है, स्नेक। आगे देखते हैं कोई भी सांप जो है शार्क नहीं है, सही बात है, कोई भी सांप जो है शार्क नहीं है, कोई भी शार्क सांप नहीं है, दोनों तो सेम ही प्रश्न दे दिया ना। अच्छा कोई भी आ, शार्क जो है सांप नहीं है, देखिए ना सांप शार्क है, उल्टा कर दिया है, ठीक है, एक दूसरे का अपोजिट कर दिया है, तो इस कंडीशन में कौन सा सही हो जाएगा आपसे ये पूछ रहा है। तो देखिए इस कंडीशन में आपका हमेशा जो है आ, दोनों अनुसरण करेगा, ठीक है, सही बात बोल रहा है, दोनों सही बोल रहा है, ना तो सा, सांप शार्क है ना ही सांप शार्क है, दोनों सही है, तो अब दोनों अनुसरण करेगा। आगे देखिए एक मैथ का सवाल है, इस तरीके का प्रश्न ईजी होता है। अगला क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है, छब्बीस नंबर प्रश्न है कि एक शंकु के आधार का क्षेत्रफल चौंसठ पाई दिया हुआ है, ठीक है, उसके बाद उसका हाइट दे दिया सत्रह, उसके बाद गोलार्ध प्राप्त करने के लिए फिर से तैयार किया जाता है, तो गोले की त्रिज्या बतानी है। तो देखिए शंकु का आयतन बटे गोले का आयतन कर लीजिए, शंकु का आयतन क्या होता है, one by three pi r square h होता है, ठीक है, उस वही होता है गोले का आयतन four by three pi r cube, तो पाई आर स्क्वायर आर लिख सकते हैं, आर स्क्वायर आर चूँकि आर क्यूब को यहाँ पे आर आर कैंसिल करना है, r cancel pi pi cancel three three cancel, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एच बटा फोर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आप लोग को दोस्तों बताइए, यहाँ पे आर का मान सीधी सीधी देख दे, दे दिया है, एच का मान दिया हुआ है, एच का मान क्या दिया हुआ है, एच का मान आपका सत्रह दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एच का मान क्या दिया हुआ है सत्रह, सॉरी एच का नहीं दिया हुआ है, एच का पंद्रह है और आर का आठ दिया हुआ है, ठीक है, आठ का कितना दिया हुआ है आठ, तो यहाँ पे काटेंगे नहीं, यहाँ पे कुछ थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है। यहाँ पे देखिए, हाँ यहाँ पे आर क्यू होता है ना ये फार्मूला, अब यहाँ पे देखिए आर स्क्वायर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, जबकि इसकी तिरछी ऊंचाई सत्रह है, जब तिरछी ऊंचाई दिया है तो यहाँ से आर निकालना पड़ेगा। तिरछी ऊंचाई का मतलब आर निकालने के लिए क्या फार्मूला होता है, रूट अंडर तिर्यक इसका स्क्वायर माइनस आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका आर निकालने के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आर ओ, यहाँ पे शंकु के आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है ना, तो पहले हम आर निकालेंगे, इस सबसे पहले आर निकालेंगे। शंकु के आधार का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, शंकु के आधार का ये देखिए शंकु कुछ इस तरीके का ना, तो इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर बराबर क्या है चौंसठ पाई, चौंसठ पाई, पाई से पाई कैंसिल आउट, तो आठ आर बराबर क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा। यहाँ से आर याद रखिएगा, आर आठ हो गया, यहाँ से सत्रह आपका तिर्यक ऊंचाई हो गया। तो यहाँ से क्या निकाल लेंगे आप लोग, यहाँ से आप लोग जो है ऊंचाई निकाल लेंगे, एच निकाल लेंगे, तिर्यक ऊंचाई और ऊंचाई में बड़ी अंतर होता है, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, सत्रह का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर, ठीक है, करिएगा तो आपका आ जाएगा पंद्रह, क्योंकि सत्रह पंद्रह और आठ का क्या होता है, त्रिपलेट बनता है, ठीक है, तो पंद्रह एच आ गया। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि दोनों का क्षेत्रफल मतलब गोला बनाना है अब, तो one by three pi r square h is equal to four by three pi r cube, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए थ्री से थ्री कैंसिल आउट, पाई से pi cancel out, r square हो जाएगा आठ का स्क्वायर चौंसठ और एच कितना है पंद्रह is equal to four r cube. यहाँ पे देखिए चार से चौंसठ कटेगा कितना, सोलह चौका चौंसठ, सोलह पंचे अस्सी, सोलह और गुने पंद्रह कर दिया गया है। सोलह गुने पंद्रह करोगे तो आपका यहाँ पे क्यूब रूट निकालना पड़ेगा सोलह गुने पंद्रह का, तो सोलह गुने पंद्रह का क्यूब रूट कितना होता है, दो क्यूब रूट ऑफ तीस हो जाएगा, ठीक है, कर लेना। यहाँ ऑप्शन नंबर कितना है, ऑप्शन नंबर आपका एक सही है। आगे देखते हैं अगला, तत्कालीन मुख्यमंत्री जयललिता की मृत्यु के कारण चेन्नई शहर के कौन से विधानसभा क्षेत्र से हाल ही में एक उपचुनाव करवाना पड़ा था? कहाँ पर करवाना पड़ा था, उस समय का करेंट पूछा गया है, तो आर के नगर से कर, कराया गया था, ठीक है। तो अभी से आप लोग करेंट का क्लास करना शुरू कर दीजिए डेली, तभी जा कर के आपका जॉब हो सकता है। दबंग मुंबई कलिंग सन कलिंग कलिंगा लांसर्स रांची रेंज और दिल्ली वेस्ट वेव राइजर्स जैसी क्षेत्रीय टीम किस खेल प्रतियोगिता में एक दूसरे के खिलाफ खेलती है? तो बताइए किस में खेलती है ये सारी चीज़ें? तो हॉकी इंडिया लीग की ये सारी टीमें हैं, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा, चूँकि हमारे जो खेल है वो हॉकी ही है, भारतीय खेल कौन सी है, हॉकी। आगे चलिए अगला प्रश्न है, आ, लेकिन सबसे ज़्यादा क्रिकेट खेला जाता है। भौतिक राशि की दर बदलती है, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि कार्य की दर कहलाती है? कार्य की दर को क्या कहते हैं? कार्य की दर को शक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्य की दर को शक्ति कहते हैं। अब यहाँ पे ग्राफ देखिए, छः महीने का ग्राफ दिया गया, छः महीने का बाइक बिक्री का ग्राफ दिया हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है कि 2017 में बाइक के अतिरिक्त पंजीकरण की संख्या कितनी है? 2017 में मार्च में, मार्च में दिया गया, मार्च को पकड़िए, मार्च में देखिए पहले पंद्रह था, अब पच्चीस हो गया। यहाँ मार्च है, आपको दिख रहा है, यहाँ मार्च है, पहले पंद्रह था, पच्चीस हो गया है, पंद्रह पहले पंजीकृत हो रहा था, पच्चीस, टोटल बढ़ा कितना, दस, और एक बाइक कितने हज़ारों के बराबर दिख रहा है ना, दिखा रहा है, हज़ार में दिखा गया, तो दस बढ़ रहा है तो कितना टोटल बढ़ जाएगा, टोटल दस हज़ार बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? इजी सवाल था कि नहीं था, बताओ आप लोग, इजी सवाल था, बिना कलम कॉपी के आप लोग बना लिए। आगे चलिए अगला प्रश्न, इक्यावन नंबर प्रश्न है, ये आपका रीजनिंग का प्रश्न दिया है। वाई इज इक्वल टू पच्चीस, डब्ल्यू इज इक्वल टू तेईस और we is equal to इक्कीस, तो एस इज इक्वल टू नाइनटीन, मतलब टोटल उसका पहले वैल्यू देते चला गया है और दो दो घटाते चला गया है, तो सत्रह हो जाएगा, क्यू सत्रह हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अट्ठारह वोल्ट इज इक्वल टू कितना ओम होता है? देखिए वी बराबर क्या होता है, I R, we बराबर I R होता है, ठीक है। यहाँ पे आर का मान तीन दे दिया है तो पहले काट दीजिए, छः हो जाएगा, ये क्या बार बार आ जाता है ऊपर से।
पहले तो कट जाएगा तो छः आ जाएगा, तो छः क्या आ जाएगा, छः आई बराबर एम्पियर में डिनोट करते हैं, ऑप्शन नंबर आपका क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, ऐसा ऐसा हम लोग के सेट में क्वेश्चन दे देना तो मज़े आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करिए कि ऐसा ही क्वेश्चन रहे, लेकिन N T P C group D को देखते हुए हमको नहीं लगता है कि ऐसा क्वेश्चन देगा। चार पाँच छः सात से विभाजित किया गया है और प्रत्येक दशा में तीन शेष बचता है, तो ऐसी स्थिति में कौन सी संख्या होगी, तो पहले इसका एलसीएम निकाल लीजिए। जब आप एलसीएम निकालिएगा तो क्या आ जाएगा, एलसीएम निकालिएगा तो क्या आ जाएगा बताइए, चार पाँच सात और छः या सात, या दे रहा है ना, अच्छा या नहीं देना चाहिए था, और देना चाहिए था, ठीक है, या नहीं देना चाहिए था। तो टोटल का एलसीएम चार सौ बीस आ जाएगा, ठीक है, और तीन शेष बचता है तो तीन जोड़ दीजिए तो चार सौ तेईस। आगे चलें, अगला, जब एक वस्तु एक समान वृत्तीय वेग उत्पन्न करती है तो कौन सा परिवर्तन हो जाएगा, जब वेग उत्पन्न करेगी तो उसमें परिवर्तन दिशा हो जाएगी, ठीक है। जब एक समान वृत्तीय वृत्तीय वेग वृत्तीय वेग उत्पन्न करता है तो वृत्तीय वेग क्या होगा, वृत्त के आसपास ही तो होगा, तो उसमें क्या चेंज होता रहता है, दिशा चेंज होते रहता है। इस क्वेश्चन को भी न जाने कितने बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। कमर के कमर ने एक सेकेंड हैंड स्टीरियो को पुनः बिक्री करके 16% लाभ अर्जित किया। यदि उन स्टीरियो को पंद्रह सौ रुपये में खरीदा तो उसने उसे कितने में बेचा, तो देखिए पुनः बिक्री करके एक सेकेंड हैंड है, ठीक है ना, एक सेकेंड हैंड स्टीरियो को पुनः बिक्री करके 16% लाभ कमा लिया, पंद्रह सौ रुपया उसका सीपी और सोलह परसेंट लाभ, तो एक सौ सोलह बटा आप सौ कर लीजिए, या आप इसे काट करके भी कर सकते हो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, और एक सौ सोलह गुने पंद्रह कर लीजिए, कितना आ जाएगा, सत्रह सौ चालीस आपका आ जाएगा, एक सौ सोलह गुने पंद्रह कीजिएगा। किसी तरल की समान मात्रा के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की गति सबसे धीमी होगी, तो किस प्रकार की गति सबसे धीमी होगी आपसे पूछा जा रहा है, तो वाष्पीकरण की गति क्या होती है, सबसे धीमी होती है, वाष्पीकरण की गति सबसे धीमी होती है। अब देखिए इसमें त्रिभुज की संख्या बताना, तो नामकरण कर लीजिए आप इसे, इसको ए, इसको बी, इसको C, D, E, F, G, H, I, सबका नाम ड्रॉ कर लीजिएगा तो बनाना इजी हो जाएगा। देखिए एक दो यहाँ पे हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, एक यहाँ पे, दो यहाँ पे, और दोनों मिलाकर तीन हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए ए चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, आठ टोटल हो गया अभी तक, टोटल कितना आठ हो गया। आगे देखते हैं, यहाँ से यहाँ नौ हो गया, यहाँ से यहाँ नौ, ठीक है, पॉइंट देते चलते हैं। फिर यहाँ से यहाँ पूरा दस हो गया, फिर इसको आगे बढ़ा दिए ग्यारह हो गया, और फिर वही यहाँ से यहाँ बारह हो गया, ठीक है, यहाँ से यहाँ क्या हो गया, बारह हो गया। टोटल अभी कितना पता चल गया, टोटल आपका कितना पता चला, टोटल आपका अभी बारह पता चला है, अभी और निकलेगा, ठीक है, अभी और कहाँ से निकलेगा, ध्यान देने वाली ये बात है, खोजिए अब कहाँ से निकल रहा है, ठीक है, क्योंकि खोजना पड़ेगा। अब देखिए ये छोटका वाला है, छोटका वाला भी तो होगा, एक यहाँ से तेरह हो गया, छोटका वाला भी हो गया। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए छोटका वाला दोनों को मिलाया है, मिटा मिटा दे इसको, नामाकरण कर दीजिएगा ना तो ईजी। अब फिर ये वाला भी तो बनेगा, यहाँ पे चौदह हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। और ये आपका यहाँ से, यहाँ से तो यहाँ बना लिए है ना, एक और बनेगा यहाँ पे, देख लेते हैं कहाँ पे बन रहा है। हाँ कहाँ पे बन रहा है, नामाकरण रहेगा ना तो इजी रहेगा बनाने में, इसलिए आप लोग नामाकरण कर लीजिएगा। टोटल आपका कितना बनेगा, पंद्रह बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, यहाँ पे देखिए ये आपका मस्त प्रश्न आ गया, इस तरीके का प्रश्न पूछा जाता है। देखिए चारों तरफ को इस तरीके से जोड़ घटाव गुना भाग कीजिए कि बीच वाला संख्या आ जाए, तो कैसे कीजिएगा, ध्यान से सुनिए। इसमें क्या कीजिएगा कि अगर आप छः गुना पाँच करते हैं तो तीस और तीन गुना तीन करते हैं तो नौ, तीस तो नौ कितना उनचालीस, और सा, सात बचे पैंतीस और चार चौका सोलह, पैंतीस सोलह इक्यावन, तो पचास पच्चीस और चार ते बारह, पच्चीस और बारह कितना हो जाएगा आपका बताइए, पच्चीस बारह सैंतीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, पच्चीस बारह सैंतीस, ऑप्शन नंबर डी। आगे देखते हैं, फिर देखिए एज एज से जो कितना कितना प्रश्न पूछ रहा है, दूसरा प्रश्न आ चुका है एज से। राम के पिता की उम्र राम के उम्र की दोगुनी है, आठ वर्ष पहले राम के पिता की उम्र पच्चीस अढ़ाई गुनी थी, तो राम की वर्तमान उम्र क्या है। देखिए राम के पिता की उम्र, देखिए यहाँ पे राम के पिता की उम्र, राम के राम के पिता की उम्र राम की दोगुनी है, तो मान लेते हैं राम की उम्र जो है एक्स और राम के पिता यानी फादर लिख देते हैं तो टू एक्स लिख देते हैं, चूँकि दोगुनी है। अब कह रहा है आठ वर्ष पहले राम के पिता की उम्र राम की अढ़ाई गुनी थी, तो आठ वर्ष पहले, तो आठ वर्ष दोनों में आठ आठ माइनस कर लो, दोनों में आठ आठ माइनस कर लो, किसकी कौन दोगुनी था, तो ये देखिए ये इसकी जो है अढ़ाई गुनी था, कौन, इसके पिता की उम्र, तो बराबर में ये आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे, आ जाएंगे। अब यहाँ पे फाइंड कर लीजिए तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा, ठीक है। तो राम की उम्र कितनी आ जाएगी, चौबीस आ जाएगी। आप अकॉर्डिंग टू ऑप्शन भी चल सकते हैं, ऑप्शन के थ्रू भी चौबीस को डाल करके आप बना सकते थे, ठीक है। आगे चले, अगला नंबर देखिए, साठ नंबर प्रश्न है, बीस के जी द्रव्यमान की एक वस्तु को दो मीटर की ऊंचाई से उठाया जाए उठाया जाए और उस वस्तु पर गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा कार्य किया जाए, तो जी का मान आपसे पूछ रहा है। देखिए जब भी इस तरीके का प्रश्न दिया जाए तो यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध जो कार्य होता है डब्ल्यू बराबर क्या होता है, एम जी एच होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, एम जी एच होगा। अब सबका वैल्यू डाल दीजिए, बीस डाल दीजिए, दो डाल दीजिए और यहाँ पे दस डाल दीजिए, तो बीस दूनी चालीस, चालीस दहाई चार सौ, कितना हो जाएगा आपका, चार सौ जूल हो जाएगा। कोई दिक्कत बताइए, कोई दिक्कत परेशानी समस्या। अधातु ऑक्साइड आमतौर पर होते हैं, अधातु ऑक्साइड आमतौर पर क्या होते हैं बताइए, अम्लीय हो जाएंगे। क्या होते हैं, अधातु ऑक्साइड आमतौर पर अम्लीय होते हैं। अगला बासठ नंबर प्रश्न है कि छत्तीस चौवन और एक सौ आठ का महत्तम समापवर्तक कितना होगा। तो महत्तम समापवर्तक यानी एच सी एफ पूछा जा रहा है, तो जब भी एच सी एफ पूछा जाए तो आप गुणाखंड कर लीजिएगा, या आप ऐसे कर भाग दे के देखिए छः से भी भाग लग जाएगा, नौ चौका छत्तीस, नौ से भी भाग लग जाएगा, नौ छः चौवन और अट्ठारह से लगेगा। तो जो महत्तम समापवर्तक होता है वो सबसे बड़ी संख्या होती है, इसलिए बासठ का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए अगला प्रश्न है कि देखिए ये प्रॉब्लम आकृति इसमें चुनना है कि आगे कौन सी आकृति आएंगी।
यहाँ पे एक चीज़ आपको देखने को मिल रहा है, ये चतुर्भुज दो बार तो इसमें भी दो बार, और इसमें त्रिभुज एक बार, इसमें भी त्रिभुज एक बार, इसमें तीन त्रिभुज एक साथ हैं तो इसमें अगले में भी क्या होगा, तीन त्रिभुज एक साथ, यही है, पलट जाएगा। पलटेगा तो किसमें बनेगा, पलटेगा तो हमको लगता है कि आपका ये बनना चाहिए पलटने के बाद ऑप्शन नंबर बी बनना चाहिए। देखते हैं बी नंबर किसमें है। दूसरा नंबर आपका ऑप्शन नंबर ए में है, तो कौन सा सही होगा आपसे पूछा जा रहा है, तो सही बात है ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा, ये दूसरा नंबर ही पलटेगा। ठीक है, आगे चले अगला प्रश्न देखते हैं। चौंसठ नंबर प्रश्न है, इम्प्लांटेशन किसकी प्रक्रिया है, इम्प्लांटेशन क्या होता है, इम्प्लांटेशन किसकी प्रक्रिया है, तो देखिए इम्प्लांटेशन एक गर्भाशय के लाइनिंग के युग्मनज को जोड़ना इम्प्लांटेशन कहलाता है। किसको जोड़ना, गर्भाशय के लाइनिंग को युग्मनज से जोड़ना इम्प्लांटेशन कहलाता है। आगे देखते हैं, आ, एक हाइड्रोजन यहाँ पे दिया हुआ है, एक हाइड्रोजन के परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन पाँच दशमलव पाँच गुने दस के पावर माइनस ग्यारह त्रिज्या की कक्षा में दो दशमलव दो गुने दस के पावर छः मीटर पर सेकंड से चलता है, समतुल्य धारा क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए धारा पूछ रहा है ना आपका, तो देखिए यहाँ पे आर का मान दिया हुआ है और चाल दिए हुआ है। ठीक है, आवर्तकाल क्या हो जाएगा, आर बटा आपका क्या हो जाएगा, सॉरी आवर्तकाल यानी यहाँ पे आवर्तकाल नहीं निकालेंगे, यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, आई बराबर क्या होता है क्यू बाई टी, आई बराबर क्यू, क्यू बाई टी होता है। क्यू का मान यहाँ पे दे दिया गया है, क्यू का मान क्या दे दिया गया है, टू पाई आर आपका दे दिया गया है। क्यू का मान क्या होता है, टू पाई आर होता है, तो यहाँ पे क्यू डाल दीजिए, क्या हो जाएगा, क्यू के जगह पे टू पाई आर बटा आप भी लिख सकते कि नहीं, सॉरी क्यू पाई आर नहीं होता है, क्यू पाई यहाँ पे आई बराबर क्या हो जाएगा, आई बराबर क्यू बाई टी होगा, बिल्कुल होगा। तो यहाँ पे टाइम देखिए, टाइम निकालने के लिए क्या कीजिएगा, यानी आवर्तकाल निकालने के लिए क्या कीजिएगा, आवर्तकाल निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर बटा वी. ठीक है, तो टू पाई आर बटा भी लिख लीजिएगा, टू पाई आर बटा भी कर लीजिएगा। ठीक है, हम बताते हैं, इक्वेशन बताएंगे, गुना भाग तो आपको खुद करवाएंगे हम। ठीक है, तो आई बराबर क्या लिख सकते हैं, आई बराबर क्यू भी बटा टू पाई आर लिख सकते हैं, टू पाई आर. अब क्यू का मान डाल दीजिए, भी का मान डाल दीजिए, टू पाई आर का मान डाल दीजिए, सब का मान डाल दीजिएगा, आपका आ जाएगा। हम केवल आंसर बता देते हैं, आपका क्या आ जाएगा, आपका ये आ जाएगा आपका one point one two milli ampere. ठीक है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका सही। आगे देखते हैं, एक यहाँ पे पाँच गो एक दिया हुआ है, इसका जो है वर्ग पूछा जा रहा है, तो पाँच गो एक का है ना, तो पाँच तक बढ़ाते चले जाइए, एक से एक दो तीन चार आपका पाँच तक जाइए, उसके बाद फिर वापस आ जाइए, पाँच चार तीन दो एक। वर्ग निकालने का यह सबसे सटीक तरीका है, जहाँ तक एक रहे वहाँ तक बढ़ाते चलिए, संख्या गिन लीजिए। यहाँ तो देखिए कह रहा है कि समूह से संबंधित नहीं है, देखिए सब बीच में काट रहा है, ये काट में काट रहा है, सब जो है तीर व्यास बना रहा है, ये व्यास नहीं बना रहा है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। बी में तीसरा दिए हुआ है इसलिए बी। अब देखिए 68 नंबर प्रश्न है कि 8% साधारण वार्षिक दर पर कोई धनराशि अढ़ाई वर्षों में तीन सौ रुपये हो जाती है, तो निवेश की गई धनराशि क्या हो जाएगी? तो देखिए आपकी साधारण ब्याज है ना, तो मूलधन क्या है, मूलधन आपका नहीं पता, यहाँ पे ब्याज दे दिया है, तो यहाँ पे ब्याज तीन सौ बटा मूलधन कर लेंगे बराबर आपका आठ गुने कितना है, दो दूनी चार एक पाँच बटा दो कर लेंगे और गुने सौ कर लीजिए। अब काट कूट दीजिए यहाँ पे, पाँच से कटेगा साठ मरतब में कट जाएगा। अब ये चार दूनी आठ, चार दूनी आठ और पंद्रह चौका साठ पंद्रह, दो से कटेगा नीचे, दो से दो कैंसिल आउट, यानी कि पी का मान कितना हो जाएगा पंद्रह सौ, पी का मान तो हमको पंद्रह सौ आ गया। निवेश की गई धनराशि क्या हो जाएगी, ठीक है, इतना वर्षों में तीन सौ रुपया हो जाती है, क्लियर है, सब कुछ सही लिखे हैं। तो निवेश की गई धनराशि आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ तो हमको कितना आ गया दो बटा पाँच, अढ़ाई साल, अढ़ाई साल सही है, सब कुछ सही है। अच्छा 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 अच्छा, ये पाँच बटा दो अढ़ाई साल हम लिख दिए तो ऐसे करिए, छोड़िए, इस तरीके से बनाने से अच्छा है। अच्छा ठीक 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 ठीक, समझ गए समझ गए, हम समझ गए। देखिए इस तरीके से बनाने से अच्छा है क्योंकि यह पूर्ण वर्ष का नहीं है, अपूर्ण वर्ष का है। अपूर्ण वर्ष का जब भी प्रश्न है तो वहाँ पे आपको एक चालाकी करनी है। क्या चालाकी करनी है, तो एक तो जानते हैं ब्याज इज इक्वल टू क्या होता है, ब्याज बराबर मूलधन, मूलधन नहीं पता तो पी गुने समय कितना है अढ़ाई वर्ष, तो पाँच बटा दो वर्ष लिख सकते हैं, गुने दर बटा सौ होता है, बिल्कुल होता है। अब देखिए जब भी ये इस तरीके का प्रश्न है जिसमें पूर्ण वर्ष ना हो तो माइनस ब्याज में क्या कर दीजिए, माइनस एक्स कर दीजिए। ब्याज में क्या क्या कर देना है, माइनस एक्स कर देना है। अब काट कूट करिए तो देखिए पाँच से कट जाएगा कितना, बीस मरतब में, तो आठ बटा कितना आ जाएगा आपका, आठ, आठ भी काट दीजिए, चार बटा बीस, चार से कट जाएगा पाँच आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, कितना आ जाएगा, पाँच आएगा कि नहीं आएगा। और मूलधन को भी यहाँ पे एक्स ही रहने दीजिए, पी नहीं मानिए, तो यहाँ पे पाँच एक्स क्या आ जाएगा, इधर आ गया पाँच एक्स, एक्स बटा पाँच एक्स आया ना। अब देखिए इधर आ गया तीन सौ माइनस एक्स बराबर एक्स बटा पाँच सौ आ गया, ठीक है। अब देखिए ये पाँच से इधर आके गुना होगा तो पंद्रह सौ माइनस पाँच एक्स होगा, पाँच एक्स, पाँच एक्स होगा, और ये पाँच एक्स इधर आके जुट जाएगा तो छः एक्स हो जाएगा, तो पंद्रह सौ बटा छः कर लीजिए, पंद्रह सौ बटा छः, पंद्रह सौ बटा छः करिएगा तो काट के देखिए कितना आएगा, छः दूनी बारह और छः पंचे तीस, दो सौ पचास कितना आ जाएगा, सिक्सटी एट का बी नंबर आपका सही हो जाएगा दो सौ पचास। देखिए हाफ वर्ष अपूर्ण वर्ष का निकालने का यही तरीका है, दूसरा तरीका इससे इजी तरीका तो हम मेरे नज़र में नहीं हो सकता। 2016 में प्रदर्शित हुई निम्नलिखित में से कौन सी मलयाली फिल्म है जिन्होंने 100 करोड़ की कमाई के पड़ाव को पार किया था, बताइए। 2016 में कौन सी वो फिल्म थी, आपको ये पूछ रहा है, तो वो फिल्म थी पुली मुरुगन, पुलु, पुली मुरुगन थी। वो फिल्म कौन सी थी, पुली मुरुगन थी, जो, जो एक हज़ार करोड़ रुपए की कमाई करने की वाली प्रथम भारतीय फिल्म बनी थी। एक हज़ार करोड़ की कमाई करने वाली प्रथम भारतीय फिल्म बनी थी, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, ये आपका रीजनिंग का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है। ये देखिए कुछ इस तरीके <coughs> के डायग्राम दिया गया है और आपके पास क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कुछ इस तरीके का दिया गया है। देखिए कथन वहाँ है, यहाँ पे आपको निष्कर्ष निकालना है। तो पहले इसको नोट कर लीजिए एक कॉपी पे, चूँकि अलग अलग दिया गया है तो एक कॉपी पे नोट कर लीजिएगा। तो ये प्रश्न है और ये आपका दो कथन है, तो क्या दोनों कथन को मिला करके आपको आंसर आ सकता है? ठीक है, तो आप बना लीजिएगा खुद से, बहुत ईजी सवाल है दोस्त। ठीक है, आगे चलते हैं, क्योंकि एक पेज में रहता तो मैं इसको कर देता, दो पेज में ऊपर नीचे करने में ही समय खत्म हो जाएगा। तर्क देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन है कि पहला तर्क दिया जा रहा है कि राजमार्ग प्राधिकरण ने घोषणा की है कि वह शुक्रवार के तीन दिन के लिए बेंगलोर और तुमकुर के बीच के सड़क का मरम्मत का बड़ा काम शुरू करेगी। अनुमान है लोगों को बेंगलोर और तुमकुर के बीच अपनी यात्रा की योजना इनके अनुरूप बनाने की ज़रूरत है। तो सही बात है, आप बनाइए ना भाई, सही बात है। जब काम चल रहा है तो आपको खुद बनाना पड़ेगा। प्राधिकरण अनावश्यक कार्य से नागरिकों को परेशान कर रही है, ये तो ज़रूरी नहीं है, नहीं है कि प्राधिकरण अनावश्यक कार्य से आपको परेशान कर रही है, ज़रूरी है नहीं है। तो केवल एक अनुमान सही है, दूसरा गलत है। बड़ा काम करना है तो आप ही के लिए तो कर रही है। आगे देखिए बहत्तर नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीफ की आवर्त सारणी से ईका एल्युमिनियम की जगह ले लेगा? किसमें जगह ले लेगा बताइए? गैलियम में जगह ले लेगा। किसमें जगह ले लेगा? गैलियम में। ईका एल्युमिनियम की जगह किसने लिया था? गैलियम ने लिया था ना। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है और लास्ट तीन प्रश्न बची है आपके सामने। ये देखिए, तलवा का पैर से संबंध है तो हाथ का किससे संबंध होगा? हथेली से, नाखून से, कलाई से या उंगली से? इजी सवाल है, हाथ का, हथेली का हाथ से संबंधित हो जाएगा। अब बताना है, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है आपका, ध्यान से देखिए। यदि किसी विलयन में नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो पीएच का मान कितना होना होगा वो? तो अम्लीय प्रकार के होगा। एक चीज़ देख रहे हैं, ये उदासीन है, ये आठ है, यानी ये क्षारीय है, ये भी क्षारीय है, तो बच क्या गया? अम्लीय बच गया ना। तो इस तरीके के प्रश्न को आप देख करके भी आप मार सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक प्रॉब्लम फिगर है, यहाँ पे उत्तराकृति। क्वेश्चन क्या है? जल छवि बना रहा है। फिर वही बात, तीन तीन बार प्रश्न पूछ चुका है जल छवि से, एक सीट में तीन तीन बार जल छवि का प्रश्न दे दिया गया है। ऐसा दे दे तो मज़ा आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए जल छवि का मैंने क्या बोला कि नीचे जल छवि बनता है, तो जल छवि जब भी बनेगा तो ये क्या होगा? 90 डिग्री अलट पलट जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? 90 डिग्री अलट पलट जाएगा। ठीक है, आप ध्यान दीजिएगा, जल छवि जब भी बनेगा तो देखिए ऊपर वाला जो फिगर होगा नीचे वाला चला जाएगा, यानी कि जो त्रिभुज है वो नीचे की तरफ त्रिभुज बनाने लगेगा। वृत्त का तो कोई संपर्क होगा नहीं, इसमें एक ही त्रिभुज है जो नीचे की तरफ बना रहा है। ऑप्शन नंबर दूसरा, ऑप्शन नंबर दूसरा का देख लेते हैं किसमें डाला गया है। ऑप्शन नंबर दूसरा को आपको चौथा ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी में डाला गया है। तो ये आपका रहा पचहत्तर सवाल। फाइनली हम लोग का पचहत्तर सवाल का डिस्कशन आज कंप्लीट हो गया। तो फिर हम कल शिफ्ट तीसरा इसका लेके आएंगे। ठीक है, आपको इसमें कितना मतलब बना है आप लोग कमेंट करके आप जवाब दे सकते हैं, आपको कितना इसमें आ रहा था। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट शिफ्ट में, नेक्स्ट शिफ्ट का प्रश्न लेकर के। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, और तैयारी अच्छे से करते रहिए।